नमस्कार दोस्तों, मैं विजय सैनी आपका Mammal Bonsai में फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे फूल के plant के बारे में बताऊंगा जो मेरे यहाँ पे लोगों की आफत बन गया है, और वो plant है ये। यहाँ पे इसको जो है jungli surajmukhi बोल देते हैं, लेकिन इसका जो नाम है, इसका जो नाम है वो है Golden Crownbeard. दोस्तों इसके फूलों के अंदर अगर आप सूंघ कर देखेंगे तो एक अजीब सी खुशबू आती है। खुशबू आप स्मेल कहेंगे, इसको सूंघेंगे तो स्मेल जैसी आती है। और इसके पत्तों में भी, और इसके बीज जो है बहुत ज़्यादा ग्रो होते हैं। इसके बारे में आज मैं डिटेल में आपको बताऊंगा कि इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है और ये लोगों की आफत क्यों बना हुआ है। तो इस सारी चीज़ हम कवर करेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा कि मेरे यहाँ पे ये कितना ग्रो कर रहा है और कैसे ग्रो करता है, सारी चीज़ें कंप्लीट।
ये फूल उत्तर और दक्षिण अमेरिका का मूल निवासी है। ये फूल का पौधा बहुत ही जल्दी अपनी बीज बिखेर कर अपनी तादाद बढ़ाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसकी पहचान कैसे करें कि ये पौधा Golden Crownbeard है। Golden Crownbeard एक फूल वाला पौधा है। इसे gold weed, wild sunflower, butter daisy, American dog weed के नाम से भी जाना जाता है। इसके पत्ते और फूल से इसको बहुत ही आसानी से पहचाना जा सकता है। ये पौधा तीन से छह फीट तक ऊंचा बढ़ सकता है। इसकी पत्तियां जो है नॉर्मल हरे रंग की नहीं होती, थोड़ा सा कलर इसका चेंज होता है और इसके जो लीव्स हैं वो चिकने नहीं होते। इस पर लगने वाले फूल पीले रंग के होते हैं और उनका जो आकार है वो दो इंच का होता है। इसके फूल जो है वो गुच्छे में भी लगते हैं और किसी किसी plant पे सिंगल भी आते हैं, अदरवाइज तीन चार फूल एक साथ खिल जाते हैं। इसके फूलों में एक अलग सी महक आती है जो लोगों को खुशबू से ज्यादा स्मेल लगती है, यानी कि बदबू लगती है कि इसमें बेकार सी स्मेल आती है। ये फूल का पौधा ज्यादातर बंजर जगह पर, सड़क के किनारे, रेतीले टीले पर आपको देखने को मिल जाएगा। मेरे यहाँ ये हर जगह फैला हुआ है, यानी कि ये जंगल में भी है, रोड के सड़क के किनारे भी है और जो बंजर जमीन पड़ी है वहाँ पे भी है, यहाँ तक कि खेतों में भी ये उगने लग गए हैं। चलिए अब इसके कुछ फायदों के बारे में बात कर लेते हैं। आयुर्वेद में Golden Crownbeard का उपयोग बहुत से रोगों को ठीक करने में किया जाता है। इसकी पत्तियों से तैयार किया गया तेल त्वचा रोग में बहुत फायदेमंद होता है। ये सोराइसिस और एक्जिमा जैसी भयंकर बीमारियों को भी दूर करने में भी मदद करता है। Golden Crownbeard जो है बुखार, गठिया और सांस संबंधी रोगों को रोगों का उपचार करने में भी बहुत उपयोगी है। इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी ट्यूमर, एंटीऑक्सीडेंट जैसे बहुत से गुण पाए जाते हैं। इसका एक फायदा ये भी है कि ये पोलिनेटर को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। अगर आपके यहाँ पे पोलिनेटर नहीं आते तो अगर आपने इसका एक plant पॉट में लगा लिया तो आपके यहाँ पे पोलिनेटर आने लगेंगे। इसके फूल और पत्तों में विटामिन सी विटामिन सी के साथ और भी आवश्यक पोषक तत्व होते हैं। अब बात करते हैं कि इस पौधे से हमें क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। देखिए, किसी चीज का फायदा है तो उसका कहीं ना कहीं नुकसान भी हो सकता है, इसीलिए हर चीज का जो है हमें यूज करने से पहले पता होना चाहिए कि हम कैसे यूज करें। देखिए, ये एक ऐसा पौधा है जिसको जानवर भी नहीं खाते। अगर इसको किसी पालतू जानवर को दे दिया जाए तो उसको भी इससे प्रॉब्लम हो सकती है, उसको जो है पेट दर्द या दस्त की समस्या हो सकती है। कुछ लोगों को इससे एलर्जी होती है, यानी कि ये प्लांट्स जैसे मेरे यहाँ पे इतने सारे खड़े हैं तो हवा जब चलती है और इसके जो पोलन है वो हवा के साथ जाते हैं, तो जिनको एलर्जी की प्रॉब्लम होती है इस पोलन से जो है उनको एलर्जी हो सकती है। इससे जैसे छींक आना या त्वचा पर जो है खुजली होना, इस तरह की प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। गर्भवती महिलाओं को और जो बच्चों को दूध पिलाती है उन महिलाओं को इसका सेवन नहीं करना चाहिए। और मैं आपको एक चीज हमेशा कहता हूँ कि कोई भी जड़ी बूटी का उपयोग करने से पहले हमें डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी चाहिए। अब काफी दोस्त कमेंट करके ये कहते हैं कि जब डॉक्टर से सलाह लेनी है तो फिर जड़ी बूटी का उपयोग करने का क्या फायदा। देखिए, जड़ी बूटी के बारे में हम सिर्फ जानकारी देते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि आयुर्वेद के अंदर क्या होता है, किसी रोगी का उपचार करने से पहले उसकी प्रकृति को जाना जाता है कि उसकी प्रकृति कैसी है, उसके बाद ही उसका इलाज किया जाता है। अब हर किसी की प्रकृति एक जैसी नहीं होती, तो जब आप डॉक्टर से सलाह लेंगे तो वो आपकी प्रकृति को देखेंगे कि आपकी प्रकृति कैसी है, आपकी शरीर की तासीर कैसी है, और उस हिसाब से वो जो आपका उपचार करेंगे। तो इसलिए डायरेक्ट कभी भी किसी औषधि का उपयोग नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये plant जो है मेरे यहाँ पे लोगों की आफत क्यों बना हुआ है। तो मैं आपको बता दूं कि आज से कुछ साल पहले ये पौधे जो है मेरे यहाँ पे कोई कहीं कहीं एक दो पौधा जो है वो दिखाई देता था खेतों के किनारे या जंगल में कोई एक आध उगाया ऐसे, लेकिन कुछ सालों से ये जो है बहुत तेजी से फैल रहे हैं और इस बार तो ये जो है पिछले साल से कई गुना ज्यादा फैल गया। यानी कि इस बार जब आप यहाँ पर आके चारों तरफ देखेंगे तो मेरे यहाँ पे चारों तरफ जो है सारा कुछ पीले रंग का हुआ पड़ा है, जैसे सरसों किसी ने लगा दी हो, क्योंकि ये फूल जो है हवा के साथ हर जगह फैल चुका है। मेरे यहाँ जंगल में, खेतों में, यानी कि जहाँ जहाँ इनको जगह मिली, जमीन मिली और पानी मिला, ये वहाँ वहाँ ग्रो होते गए। और दोस्तों, इस बार इसका इस तरह से बढ़ने का जो कारण है वो है मौसम का बदलाव। देखिए, इस बार जो है बारिश जो है पहले से ही आ रही है, यानी कि इस बार गर्मी जो है वो जैसे रेगुलर स्टार्ट होती है वैसे गर्मी हुई नहीं स्टार्ट, और बारिश जो है वो पहले ही आ गई। तो इससे क्या है, इनके बीज जो है वो जल्दी अंकुरित होके निकल गए। और क्या है, जब तेज हीट वाली गर्मी होती है, वैसे तो ये तेज हीट की गर्मी भी सहन कर लेते हैं, लेकिन एक टाइम तक ये सहन करते हैं जब उसमें वो पानी जो है इनको नहीं मिलता, उसके बावजूद भी काफी दिन तक सर्वाइव करते हैं। आखिरकार जो है इनके जो छोटे पौधे होते हैं वो खत्म हो जाते हैं। लेकिन इस बार क्या हुआ, इनको जो है सही समय पर बरसात का पानी मिला, उससे क्या हुआ, जो छोटे पौधे खराब हो जाते थे तेज गर्मी से, वो सब भी ग्रो कर गए और ये जो है इतनी तेजी से फैल गए हैं। मेरे यहाँ रोड के साथ में, खेतों में, हर जगह बहुत ज्यादा फैल गए हैं। तो चिंता का विषय ये है कि अगर ये इस बार यानी कि एक बार बारिश होने से ये इतना फैले हैं तो अगली साल ये इससे कितना गुना फैलेगा, यानी कि अगर इसी तरह फैलता रहा तो ये सारे खेतों में फैल जाएगा, जो कि फसल के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। लोगों की फसल को नुकसान होगा क्योंकि कितने plant वो निकाल सकेंगे। इसमें बहुत सारे बीज होते हैं एक सीड स्पॉट के अंदर, तो इतने फूलों में कितने बीज होंगे और ये हवा के साथ बिखरते हैं। ये ऐसा नहीं है कि यहाँ पे सिर्फ जो plant है इसके आसपास गिरेंगे, ये हवा के साथ सभी के खेतों में बिखरेंगे और सभी के खेतों में उगेंगे। तो इसीलिए ये जो है यहाँ पे लोगों के लिए आफत बना हुआ है। दोस्तों क्या आपके यहाँ पे भी Golden Crownbeard जो है वो तेजी से फैल रहा है या इस बार जो है आपके यहाँ पे ये ज्यादा फैल रहा है, तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ऐसे ही जंगली फूलों पर अगर आपको और वीडियो चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताना, मैं ऐसे ही कुछ और फूलों पर आपको वीडियो बनाकर शेयर करूंगा। और दोस्तों अगर आपको विलेज लाइफस्टाइल पसंद है तो मैंने जो है रिसेंटली हमारे व्लॉग चैनल पे एक वीडियो डाला है, आप जाके चेक कीजिए कि जो विलेज लाइफ है उससे रिलेटेड ही जो videos है वहाँ पे आपको मिलेंगे, तो आप जाके वो वीडियो चेक कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना और अपने माता पिता का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।